टॉप फो बेस्ट लैप्टप और क्रेटिश के लिए अंडर फिफ्टी थाज़न तो बजी अगर आपका बिज़ेड़ पिचास हजार है आपके लिए मैं लैप्टप बताऊंगा सीधी बात करते है नंबर फो की बात करते हैं लेकिन नंबर फो की बात करने से पहले मैं आप बता देना चाहते हूं भी मैं आपको जितने भी लैप्टप बताऊंगा वो विडियो एक्टिंग के लिए बैस्ट होने वाले अगर आपने फूर के भी ट्राइग करना है आपके लिए बहुत अगड़े होने और आपके लिए अपने ऑप्रेटर काम करना प्लस अगर आप आपने कोई भी हावी सॉफ्टर भी यूज करना है आप इसली नॉर्मली कर सकोंगे तो बात करते हैं सीदा नंबर फो की नंबर फो की बात करें नंबर फो पर यार मैंने रखा है MI Notebook Horizon को अगर इस लैप्टाप की बात करें सबसे पहले में आपको बता देना चाहता हूँ कि इनकी बिल्ड क्वाल्टी प्लस इसका डिजाइन वो बहुत जादा इसको सूड करता है प्लस MI ब्रेंड है प्लस अगर आ आजाता अगर आपने online classes लगाने है आपके लिए प्लस मैं आपको बता दे जाता हूँ अगर आपने वीडियो एक्टिंग करना है क्रेटर काम करना है प्लस अगर आप गीमिंग विएरा भी करना जाते हो आप कर सकते हो विकाज आपको ग्राफिक कार की बात करूँ आपको MX 350 2GB ग्राफिक कार मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते आप 10th generation के साथ देखने को मिलगा तो specification के अकॉर्डिंग देखा जाए laptop पूरा loaded देखती को मिल जाता है मैं आपको main specification बता देता हूँ थोड़ी सी deeply बात कर लेते हैं वाई तो यह डिस्प्ले की बातों को 40-inch Full HD display मिल जाते जो की एंटीग लेड डिस्प्ले प्रसासर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाते प्रस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते ग्राफिक कार की बात करूं आपको NVIDIA MX3502GB देखने को मिल जाता है operating system की बातों को Windows 10 मिल जाते है बैटरी की बात करूं आप आपको 10 hours का battery backup provide कर देता है price की बातकरों को 51,000 के budget में MI notebook horizon देखने को मिल जाता है तो यहार main specification मैंने आपको बता दिया MI notebook horizon की अभी मैं इसके minus point की भी बात कर लेता हूँ so that's why मैंने इसको number 4 पर रखा इसका minus point सिर्फ यह देखने को मिलता है कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते है लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता so that's why मैंने इसको number 4 पर रखा तो आप इस चीज़ को दियान में रखना कि आपको RAM upgrade करने का option नहीं मिलता जो कि सच में एक minus point आज आता है तो आप देख लेना अगर आपको यह laptop जो है वो सही लगता है आप उसके और जा सकते हो तो आपके लिए यह laptop बिल्कुल भी नहीं बना इसलिए तो मैंने इसको number 4 पर रखा अभी आगे बात करते है number 3 की number 3 की बात करो number 3 पर यार मैंने रखा Acer Aspire 5 को सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ अगर आपका प्रेड़ 50,000 से कम है तो यह laptop आपको 45,000 के budget में मिल जाता है 45,000 के budget में आपको specification पूरे loaded मिल जाते हैं बहुत अगड़े specification में आपको बताते हैं तो हूँ सिख्धी बात करते हैं specification की तो यह display की बातों को 14 inch full HD plus display मिल जाती जो की IPS panel display प्रोसेसर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता storage की बात करूँ आपको 8GB मिल जाते है expendable आप कर सकते हो पस आपको 512GB SSD के benefit की अगर मैं बात करूँ तो SSD का benefit यह होता है अगर आप टाट अगर आज जल्दी ट्रांसफर करना जाते हो तो आपके लिए बहुत benefit करेगी as comparison किया जाए HDD के साथ HDD की speed बहुत बहुत slow होती है ठी अगर आप data जादा ट्रांसफर करते हो ग्राफिक काड की बात करूँ आपको नवीड यह जीफो MX350 देखने को मिलेगा उप्रेणी सेस्नों की बातों को विंटो टैम मिल जाते है बैंटरी लाफ की बात करूँ आपको 8 hours का बैंटरी लाफ परवाइड कर देता है प्राइस क सब्सक्राइब करना जाते हो आपके लिए ही बैनेफिक होने वाला अगर आप कुछ भी पूछने जाते हो अगर आपको ऑफिस वरक के लिए चाहिए अगर आपको गीपटाप वारे में मैं बात करू हूँ गेमिंग डिजाइन नहीं चाहिए तो इस से इस पाइर सैवन आपके लिए पॉफेक्ट डील हो सकता है बट अगर आपको गेमिंग डिजाइन से मैंटर कुछ भी नहीं करता आपको स्पैसिफिकेशन लोड़ेड चाहिए कि अगर आपने कोई हैवी सॉफ्ट यूज करना है गेमिंग करने वीडिएक करने है आपके लिए बयास्त होने बाला अपके लिए बयास्त हो सबास्ट करना जाते हो मैंने आपको बता दिया अब ही बात करता है दोनों के मेंस पैस्लिक्शन कीटोड़ा से डीप ली बात कर लेते हैं तो यह डिस्प्ले की बातों को 53.6 फुल एस्टे पलस डिस्प्ले मिल जाती जो की 16 19 रिफ्रेशिट के साथ आती तो 16 रिफ्रेश से यह यार एवरेज डिस्प्ले होती है इतना तगड़ा भी नहीं कह सकता है इस तीज को अप ध्यान में रखना प्रसेसर की बातों को आपको 8GB RAM मिल जाती है, अपको 32GB तक प्लस आपको 5GB SSD देखने को मिल जाती है, ग्राफिक कार्ड की बातों को GTX 16504GB मिल जाता है, विंडू 10 मिल जाती है, प्लस आपको fingerprint वगारा भी देखने को मिलेगा, बैंटरी की बात करूं, आपको 7 आवस का बैट display की बातों को 53.6 इस प्लस IPS पैनल डेस्प्ले मिल जाती है, जो की 16 refresh rate के साथ आती है, प्रसासर की बात करूं, इसमें भी आपको AMD Ryzen 5 देखने को मिल जाती है, बैंटरी की बात करूं, आपको 6 आवस का बैंटरी बैकप परवाइड कर देता है, प्राइस की बात करूं, आप इस से नीट्रो फाग देखने को मिल जाएगा, तो यहार में स्पैस्फिकेशन में आपको दोनों ही लैप्टॉप के बता दिये, मुझे पता है, मैंने जो आपको लैप्टॉप बताए, उनका प्राइस जो है, वो 50,000 से अपर चला जाता है, तो यहार अगर आप एक्स्ट प्राइस रेंज में एसर बहुत तगड़ा है, अगर आपका प्राइस रेंज में एसर लैप्टॉप बहुत जादा तगड़े हैं, तो यहार अभी मैंने आपको टॉप फूर लैप्टॉप बता दिया, जो कि आपके लिए पॉफएट डील हो जकता है, अगर आप कोई भी लाइटर काम करना जाएट ड्वाल पर काम करना आप सबी के लिए जो मैंने आपको लैप्टॉप बता है, वह बहुत अगड़े होने वाले है, तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है, खतम, अगर आपको बीच्छे लगी यार वीडियो को लाइक करताना, झाल्सा फो यह हैं आपको लाइटर को लाइक करता है